लेटस्ट कबरे पाने के लिए सस्क्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटस्ट कबरे सबसे पहले नेपाल में हो रही बारिश से उतर बिहार की नदियों में उफान पांच जिलों में आया बार बार के चलते अपने मवेशियों के साथ पालायन करते किसान पटना नेपाल और उतर बिहार के डलग रहन क्षेतर में लगातार हो रही बारिश से उतर बिहार की नदियों में उफान जारी है नेपाल से आने वाली छोटी बड़ी नदियों में उपान के चलते मुझफरपूर, पूर्णिया, सुपॉल, अरिया और सीता मडी जिले के कुछ इलाके में बाढ़ा गया है निचले इलाके के लोग पालायन कर रहे हैं बागमती और बूरी गंड़क नदी के जलस्तर में वृद्धी हो रही है बेनी बाद में तो बागमती खत्रे के निशान को पार कर गई किस जिले में कैसे है हालात तमुझपरपूर जीले के और आई प्रखंड के सिकंदरपुर में बूरी गंडक नदी के जलस्तर में धाई मीटर से अधिक विधी हुई है वहीं बागमती नदी बेनी बाद में शुकरवार को खत्रे के निशान से उपर बह रही थी बूरी गंड़क नदी के जलस्तर में हो रही विधी से बांध के अंदर बसे लोगों में दहशत है मुशेहरी वबोच्छा प्रखंड के कुछ गाउं में बाढ़ का पानी फैलने लगा है उधर और आईवकटरा में बांध के अंदर बसे गाउं में तेजी से पानी फैल रहा है इससे कई गाउं का संपर्क प्रखंड मुख्याले से भंग हो गया है पूर्णिया, महानंदा, कंकई, परमान नदिया ने पालेवान बंगाल के सीमावर्ती क्षेतर में हुई भारी बारिश के बाद से उद्वान पर है 22 अनुमंडल क्षेतर के बैसा, 22 अम और प्रखंड क्षेतरों के सीमाई इलाके में स्थित पुरान आगमनज पंचायत के नबाब गमनज, पुरान आगमनज, सुनापुर, सुगवा महानंदपुर पंचायत के कजल, बदू टोला, गंगर पंचायत के मालो पाडा तेलंगा, बंगामा पंचायत के हाट टोला, मडवा, चरया पंचायत के भसिया गाउं, 22 पंचायत क माला गाउं, खपड़ाप पंचायत के खपड़ा गाउं, चौनी आदी गाउं में बाड़ की स्थिती गंभीर है, सुपॉल, कोसी के जल स्तर में बड़ा उत्री होने से तड़ बंदु के अंदर बसे पांच गाउं में पानी प्रवेश कर गया है, सड़िक पर खरीब माहोने से आवागमन थप है, लोग उचे स्थान के तलाश में जुड़ गए हैं, बोराहा पंचायत के अरहा, सोन वर्षा, बुर्जा मुसहरी, बेंगा, बोराहा, गुढ्धियारी, जक्राही, परसामाधो, नौवा बाखर के सिम्राहा, चलेलवा, खाप, परसाहिल, सिम् पुरी के मुर्कुचिया, बालू टोला, मुमिन टोला, हासा, किसनपुर उत्तर के वार्ड नंबर एक, दो एवन तीन, मौजहा के सुकमारपुर, सिस्वा, दुबियाही के दुबियाही पूर्वी भाग, दिग्धिया पूर्वी भाग, बेला, बेगमगानज आदी टोले में बाल का पानी घुस गया है, अरिया, सिकटी प्रखंड के पूर्वी